नमस्कार, The Angle में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नीतू शर्मा। सबसे पहले एक नजर इस वक्त की बड़ी खबरों पर। लोकसभा चुनाव के लिए Congress ने जारी की 35 उम्मीदवारों की सातवीं सूची। राज बब्बर फतेहपुर सीकरी से लड़ेंगे चुनाव। एनआईए ने एफआईएफ के खिलाफ दाखिल की नई चार्जशीट। हरियाणा और दिल्ली में स्लीपर सेल बनाने का है आरोप। राजस्थान में Congress उम्मीदवारों की सूची आएगी 26 बाद। 12 सीटों पर पार्टी नए चेहरों पर लगाएगी दाव। और ipl का धूम धड़ाका आज से, पहले मैच में चेन्नई सुपर किंग और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच मुकाबला। लोकसभा चुनाव 2019 के लिए पार्टियां अपने अपने प्रत्याशियों की सूची जारी कर रही है और इसी कड़ी में Congress ने अपनी सातवीं सूची जारी की है। इस सूची में 35 उम्मीदवारों के नाम शामिल हैं, जिसमें दो अहम बदलाव किए गए हैं। Congress के आला कमान ने प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष राज बब्बर की सीट बदल दी है। राज बब्बर अब उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद से लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगे। पार्टी ने उन्हें फतेहपुर सीकरी से मैदान में उतारा है। सूत्रों के मुताबिक यूपी Congress अध्यक्ष राज बब्बर ने मुरादाबाद लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने से मना कर दिया था, जिसके बाद पार्टी ने यह फैसला किया। फतेहपुर सीकरी में Bjp और सपा बसपा गठबंधन में बसपा की तरफ से घोषित जाट उम्मीदवार को लेकर राज बब्बर ने नए समीकरण में अपनी उम्मीदवारी की अर्जी लगाई और नेतृत्व ने उसे मंजूर कर लिया। Bjp ने लोकसभा चुनाव के लिए 36 उम्मीदवारों की अपनी दूसरी लिस्ट जारी कर दी है, जिनमें से 23 उम्मीदवार आंध्र प्रदेश के हैं, जहां पहले चरण में मतदान 11 अप्रैल को होगा। उम्मीदवारों की इस लिस्ट में चर्चित नाम Bjp के राष्ट्रीय प्रवक्ता Sambit Patra का है, जो ओडिशा की पूरी सीट से चुनावी समर में उतरेंगे। आंध्र प्रदेश के अलावा महाराष्ट्र के 6 उम्मीदवार और ओडिशा के 5 उम्मीदवारों का इस लिस्ट में नाम है। इस लिस्ट में असम और मेघालय के लिए भी एक-एक नाम है। इससे पहले Bjp ने एक सौ चौरासी उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की थी। इस तरह अब तक कुल 220 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया जा चुका है। Bjp ने आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए इक्यावन उम्मीदवारों, ओडिशा विधानसभा चुनाव के लिए 22 उम्मीदवारों और मेघालय के सेलसेला विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव के लिए एक उम्मीदवार के नाम का ऐलान किया है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने पाकिस्तान स्थित फलाह इंसानियत के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की है। उस पर यह चार्जशीट भारत में आतंकी हमलों को अंजाम देने के लिए दाखिल की गई है।
एफआईएफ लश्कर ए तैयबा का फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन है। इस पर दिल्ली और हरियाणा में स्लीपर सेल बनाने का आरोप है। एफआईएफ के खिलाफ दाखिल की गई चार्जशीट में LET के संस्थापक हाफिज सईद का नाम भी शामिल है। अधिकारियों का कहना है कि इससे भारत का पक्ष मजबूत होगा और पाकिस्तान का झूठ बेनकाब होगा। इससे साबित हो जाएगा कि पड़ोसी देश अपनी सरजमी का इस्तेमाल आतंकी गतिविधियों के लिए करता है। दिल्ली के इक्यावन साल के मोहम्मद सलमान, नागपुर के बासठ साल के मोहम्मद सलीम और फरार पाकिस्तानी नागरिक मोहम्मद कामरान का नाम चार्जशीट में शामिल है। एनआईए का कहना है कि जांच के बाद यह पाया गया कि एफआईएफ का मुखिया हाफिज, उसके साथी शाहिद महमूद ने 2012 में धार्मिक कार्यों जैसे कि मस्जिद निर्माण, मदरसे की शिक्षा, मुस्लिम लड़कियों की शादी के लिए आर्थिक सहायता देने की आड़ में दिल्ली और हरियाणा में स्लीपर सेल और लॉजिस्टिक बेस बनाने का काम किया। इस षड्यंत्र को अंजाम देने के लिए महमूद ने अपने करीबी मोहम्मद कामरान को लगाया, जो दुबई स्थित पाकिस्तानी नागरिक है। सभी परीक्षण सफल होने के बाद जल्द ही भारतीय सेना में स्वदेशी तोप Dhanush शामिल किया जाएगा। 26 मार्च को छह Dhanush तोप सेना को सौंप दिए जाएंगे। इस स्वदेशी तोप की मारक क्षमता बोफोर्स से भी ज्यादा बताई जा रही है। गौरतलब है कि अगले सप्ताह जबलपुर की गन फैक्ट्री छह Dhanush तोप सेना को सौंपेगी। भारतीय सेना के लिए यह गन फैक्ट्री कुल 1114 Dhanush तोप बनाएगी। अभी छह Dhanush के बाद दिसंबर तक करीब 18 और तोप सेना को मिलने की उम्मीद है। Dhanush तोप दूर तक मार कर सकती है और मुश्किल से मुश्किल रास्तों पर भी आसानी से चल सकती है। यह दिन में ही नहीं बल्कि रात में भी सटीक निशाना लगा सकती है। 2022 तक सभी 114 तोपें तैयार करने का लक्ष्य रखा गया है। 45 कैलिबर की 155 मिलीमीटर और ऑटोमेटिक Dhanush तोप की तकनीक बोफोर्स की तकनीक पर ही आधारित है। Congress में भी टिकटों का काउंटडाउन शुरू हो गया है। दिल्ली में 15 जीआरजी में Congress की स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। देर रात 10 जनपद पर केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक चली। Congress ने 15 नाम लगभग तय कर लिए हैं। Congress अध्यक्ष Rahul Gandhi 26 मार्च को बूंदी और श्री गंगानगर में सभा संबोधित करेंगे। इसी दिन Jaipur में बूथ ट्रेनरों के सम्मेलन में भाग लेंगे। माना जा रहा है कि सूची की घोषणा 26 मार्च के बाद ही होगी। बताया जा रहा है कि 12 सीटों पर पूर्व सांसदों या पिछले चुनाव में हारे हुए चेहरों को मौका दिया जा सकता है। दौसा, बाड़मेर, करौली, धौलपुर, राजसमंद, अजमेर, भीलवाड़ा, जोधपुर लोकसभा सीट से पार्टी नए चेहरे लेकर आएगी। जोधपुर व जालोर सिरोही से वैभव गहलोत, बारा झालावाड़ से उर्मिला जैन भाया, अजमेर से रघु शर्मा के नाम पर Congress आलाकमान गंभीरता से मंथन कर रहा है। अलवर, नागौर, Jaipur ग्रामीण, Jaipur शहर, टोंक, सवाई माधोपुर, सीकर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, पाली सीट से पहले सांसद रहे चेहरों को ही मैदान में उतारा जा सकता है।
सरकार ने चुनाव आयोग की सहमति से चूरू एसपी और जोधपुर संभागीय आयुक्त को हटाकर नए अफसर लगाए हैं। आदेशों के अनुसार आईएएस ललित कुमार गुप्ता को हटाकर बाबूलाल कोठारी को जोधपुर का संभागीय आयुक्त बनाया गया है। कोठारी अभी राजस्थान कर बोर्ड के सदस्य थे। आईपीएस यादराम फांसल की जगह राजेंद्र कुमार को चूरू एसपी लगाया गया है। राजेंद्र कुमार अभी Jaipur यातायात एसपी मुख्यालय में थे। आईएएस ललित व आईपीएस फांसल का कुछ दिन बाद रिटायरमेंट है। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड के पिछले एक दशक से सैकड़ों से ज्यादा आवास अनिस्तारित पड़े हैं और ऐसे आवास Jaipur में सबसे अधिक है। हजारों की संख्या में आवासों की निस्तारण नहीं करने से सरकार गंभीर है। यूडीएच प्रमुख सचिव भास्कर ए सावंत ने बोर्ड से खाली आवासों की हर शहर की संख्या मांगी है। इसके साथ ही इंजीनियरों और अधिकारियों से फार्मूला मांगा है कि अनिस्तारित मकानों का सबसे उचित फार्मूला क्या है। भास्कर ए सावंत ने आवासन मंडल के अधिकारियों को दूसरी बार बुलाया। कहा कि हजारों की संख्या में खाली मकान सरकार का बड़ा रेवेन्यू घाटा है। अनिस्तारित मकानों के लिए जल्द रोड मैप तैयार किया जाए। सरकार लोकसभा चुनाव की आचार संहिता के बाद इन सभी मकानों का हर हाल में निस्तारण चाहती है। हर शहर के खाली आवासों की संख्या के साथ वहां निस्तारण का फार्मूला बताया जाए। राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर की ओर से एक अधिसूचना जारी कर ग्रीष्मकाल में समस्त अधीनस्थ न्यायालयों के कार्यालय समय में 15 अप्रैल 2019 से परिवर्तन किया गया है। इस संबंध में रजिस्ट्रार प्रशासन उच्च न्यायालय जोधपुर ने बताया कि 15 अप्रैल से दिनांक 30 जून तक ग्रीष्मकाल में समस्त अधीनस्थ न्यायालयों में कार्यालय का समय सुबह साढ़े सात बजे से दोपहर एक बजे तक निर्धारित किया गया है। इस दौरान सुबह 10 बजे से सवा दस बजे तक मध्यांतर का समय रहेगा। इस बार शहर में होने वाले ipl मैच के लिए निगम और आरसीए में फायर एनओसी का मामला उलझ गया है। एसएमएस स्टेडियम में होने वाले ipl मैच की तैयारियां पूरी हो चुकी है। एसएमएस स्टेडियम में पहला मैच सोमवार को होगा, लेकिन मैच सुरक्षा के मद्देनजर फायर एनओसी का मामला अभी तक नहीं सुलझा है। कारण है आरसीए क्रिकेट ग्राउंड में सेंट्रलाइज फायर फाइटिंग सिस्टम नहीं होने सहित कई खामियां होने की वजह से निगम फायर एनओसी नहीं दे रहा है। निगम ने साफ कह दिया है कि नियमों के विपरीत फायर एनओसी जारी नहीं की जाएगी। आरसीए की ओर से निगम को पत्र लिखकर दो फायर ब्रिगेड मंगाई गई है, लेकिन निगम ने कह दिया कि इन खामियों को दूर करें और अग्नि सुरक्षा के लिए व्यवस्था से संतुष्ट होने के बाद ही एनओसी दी जाएगी। क्रिकेट का धूम धड़ाका ipl आज से शुरू होगा। ipl का बारहवां सीजन चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के बीच मुकाबले से शुरू होगा। इस लीग को एक दशक से भी ज्यादा हो चुका है, लेकिन इसका रोमांच बरकरार है।
गौर करने वाली बात यह है कि बारहवें सीजन की ओपनिंग सेरेमनी आयोजित नहीं होगी। इसका कारण पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए भारतीय जवानों को श्रद्धांजलि देना है। ipl 12 के पहले मैच में एक तरफ उम्र के साथ प्रदर्शन में निखरती जा रही महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली टीम मौजूदा चेन्नई है, तो वहीं दूसरी तरफ अब तक तमाशाई क्रिकेट के इस सबसे बड़े महासमर में खिताब को तरस रही आरसीबी है। विराट की टीम अगर धोनी के धुरंधरों को उनके गढ़ में हरा देती है तो इससे बड़ी शुरुआत उनके लिए नहीं हो सकती। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने हालांकि एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेले गए अपने सात में से पिछले छह मैच हारे हैं। जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले में शहीद हुए भारतीय जवानों को श्रद्धांजलि देने के मकसद से इस साल ipl की ओपनिंग सेरेमनी आयोजित नहीं की जाएगी। इसके अलावा सीएसके की टीम पहले मैच में टिकट बिक्री से होने वाली आमदनी पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों के परिवारों की मदद के लिए देगी। इस बुलेटिन में ये थी अभी तक की बड़ी खबरें। देखते रहिए The Angle. नमस्कार।